कैया के नाम होते हैं ता बदनाम होते हैं, कई बदनाम होते हैं ता नाम होते हैं। पैसा किसी के पास भी आ सकता, कहीं से भी आ सकता, कभी भी आ सकता है। मेरे साथियों, इज्जत नहीं आती। जो आप कमाने लग रहे हो ना, और जो कमाओगे वो इज्जत है जो अनमोल होती है, जिसकी कोई कीमत नहीं होती। आने वाले समय के आप लोग स्टार हो, अपनी इज्जत तार तार मत होने देना साथियों। उंगलियां उठाने वाले ऐसे ही रह जाएंगे। ये मैंने मेरे जीवन की सच्चाई बताई है। मैं अपने जीवन की जो सच्चाई वो इसलिए बता रहा हूं, मेरे मन में भी बार बार एक ख्याल आए, मैं मर जाऊं, मेरा क्या जीवन है। 2016 में ही मेरी शादी हुई है। जिस वक्त मेरी शादी हुई, साढ़े चौसठ लाख रुपए का मेरा कर्जा था। जिस वक्त शादी हुई, मेरा भाईचारा बहुत बड़ा है और मेरा भाईचारा पागल भी है, मेरे को मांगने से ही पैसे दे देता है। मेरा भाईचारा ही है जिसने कड़-, अ, कड़ा दिलवा रखा, घड़ी दिलवा रखी, कपड़े दिलवा रखे, सब कुछ। सच बताऊं तो एक इंच जमीन भी नहीं है मेरे पास, ये मेरी रियलिटी है। अभी अभी मैंने हांसी गौशाला में जो टूटी फूटी गौ माताएं होती है ना, जिनका कोई इलाज नहीं करता, जो रोडों पर घूमती हैं, आवारा गौ बोलते हैं जिनको, उन गौ माताओं के लिए 30 लाख रुपए का मोल किला जमीन दान दी है लेके। लोग सोच रहे हैं सब दिखावे के लिए कर रहे हैं, दिखावा है ये। मैं सभी साथियों को एक बात कहता हूं, ये दिखावा करके तो देखो साथियों, ये दिखावा करके देखो। कैया के नाम होते हैं ता बदनाम होते हैं, कई बदनाम होते हैं ता नाम होते हैं। आप सबका और हमारा नाम हुआ तो हम बदनाम हुए हैं। मुझे नहीं पता अनाथ आश्रम किस लिए बना रखे हैं और ना ही मुझे ये पता वहां किसकी माताएं रहती हैं, लेकिन मेरे अंदर एक दुख है, एक दर्द है। मैं कोई समाज सेवी नहीं हूं और ना ही मेरा नाम हर्ष है। मैं अपने जीवन की बातें बताता हूं। मैं 7 साल का था, मेरी माताजी को चोट लग गई थी, रीढ़ की हड्डी टूट गई थी। सफदरजंग हॉस्पिटल है एक, बचपन में नाम सुना था दिल्ली के अंदर, अब तो देख भी लिया। उसके बाद मेरी माँ एक हफ्ते तक तड़पती रही। ना ही हमारे पास कोई सिफारिश थी, ना ही उस टाइम पे हमारे पास कोई पैसा था। पैसे के अभाव के कारण मेरी माताजी का इलाज नहीं हो पाया और मेरी माँ स्वर्ग सिधार गई। जिस समय मेरी माँ दुख में थी, दर्द में थी, मेरी माँ ने जो मेरा नाम रखा था वो मेरा नाम मेरे हाथ पे है, मेरा नाम हरीश रखा था। मैं थोड़ा सिद्धांति हूं, मेरे हाथ पैरों पे कुछ ना कुछ टैटू होंगे, लेकिन उन सब चीजों का कोई ना कोई मतलब है।
मेरी माँ की बोलते समय जुबान लड़खड़ाती थी। मेरी माँ जब मेरे से पानी मांगती थी तो वो हरीश नहीं बोल पाती थी, वो मेरे को हर्ष बोल पाती थी। मेरी माँ तो नहीं रही, लेकिन मैंने यही सोचा था, जो मेरी माँ की जुबान से मेरा नाम निकल रहा ना, मैं ये चाहता हूं सबकी जुबान से आने वाले समय में वही नाम निकले। और एक मेरा छोटा भाई बोल रहा था गरीबी के बारे में कुछ बात। पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, आज लगता है भाई ठीक ठाक कपड़े पहन रहा है, ठीक ठाक नहा धो के Harsh Chhikara खड़ा है। सात साल की उम्र में माताजी चली गई थी, उसके छह महीने बाद दादा दादी स्वर्ग सिधार गए थे। पापा इतना बड़ा झटका सहन नहीं कर पाए थे, जिसके कारण पागल हो गए थे। कम से कम चार से पांच साल तक रोहतक पीजीआई में इलाज चला। मात्र चौदह साल की उम्र में मैं जो बड़े बड़े ट्रक होते हैं, रोडी डस्ट के ट्रक खाली कर था, और उसको खाली करने की जो दिहाड़ी होती है वो तीन सौ रुपये मिलती है, जिसको मिलके दो या तीन आदमी करते हैं। मेरी उम्र कम होने के कारण मेरे को डेढ़ सौ रुपये मिलते थे। काम मैं उनके जितना ही करता था, लेकिन मेरे को आधी दिहाड़ी मिलती थी। छठी क्लास में बारह रुपये फीस होती थी सरकारी स्कूल की, मैं दे नहीं पाता था। मेरी पढ़ाई बहुत ज्यादा वीक रही है, बहुत से भी बहुत ज्यादा वीक रही है, क्योंकि मैं पढ़ नहीं पाया। मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं था, मेरे को कोई संभालने वाला नहीं था। लेकिन जीवन में मेरी मां ने दो चीजें सिखाई थी, बेटा एक तो नशा मत करना, एक किसी भी बहन बेटी को गलत नजर से मत देखना। आज मेरी उम्र बत्तीस साल हो गई है। बत्तीस साल की उम्र में आज तक मेरे को किसी भी नशे का यह भी नहीं पता है इसका टेस्ट क्या होता है। और सिवाय अपनी औरत के, जो मेरे सगे संबंधी, जैसे कि मेरी जो साड़ी भी, मैं उसको भी बहन कह के बुलाता हूं।